सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियो के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सबस्क्राइब करें और बैल आइकन पर क्लिक करें पाकस्तान की करॉप्शन इंडिक्स में तनजली गुश्टा साल पाकस्तान में करॉप्शन बड़ी ट्रांस्परिंस्री इंटरनेशनल आलिमी दरजबंदी में तीन दरज़ा तनजली पाकस्तान एक सो वीसमें नंबर पर पहुँच गया है बंगला देश 26 पॉइंट्स के साथ 146 वें नंबर पर है और इसके साथ इस साल मतादत मुलकों ने अच्छी कारकरदगी का मुझारा नहीं किया है और नैब ने बहतर कारकरदगी दिखाई है इसके इलावा आज हम बात करेंगे कि तहरीक इंसाफ के करॉप्शन को खत्म कर ने की जो दावे थे और नैब भी सरगर्म है इस पर हम तद्जिया लेंगे फात्मी साथ का जो की तरह स्टोडियोज में मौझूद है जी अस्ताम अले को वाले को मस्लूब कैसे हैं पाकस्तान करॉप्शन के हवाले से बात कर रहे हैं तनसली की तरफ चला गया बिलकुल च की हैरत की बात नहीं है सवाई यह कि पी टी आई अपने तोर पर यह समझती है कि उनके हां करॉप्शन खत्म हो रहा है यह किया जा देखे इसमें इंपॉर्टन चीज यह है कि इस पूरे पंद्रह माह में जो मुझे नजर आता है कि यह तो इमरान खान फजाओं में हैं या उनकी मालूमात जीरो है या उनके पास जो कॉम्निकेशन के जराय हैं उनके साथियों से वो उससे बिलकुल नाबलद है या वो एक शीशे के घर में बैठे हैं जहां बहुत पुर्फ़जा मकाम और हर चिस उनको हरी हरी नदर आ रही है क्योंके देखे अभी जो हालिया एक मकानत तकरीर थी जिसमें उन्होंने कहा कि फौज हमारे साथ है क्योंके क्योंके करेप्शन ने और पिछली हुकूमतों के साथ फौज इसलिए नितिके करेप्शन उनमें बहुत थी तो यह वाँ जाहरे जो लोग समझधार थे वो जाहरे सर जो काई सुनते रहे इनकी बात अब रहा करेप्शन के हमाले से जो दावा उन्होंने बाहर करके आगए अभी आए हुए वहाँ से निकले कि यह खबर आगए कि ट्रांसपेरिसन इंटरनेशनल की अच्छे यह एक आजाद एदारा है इस पे किसी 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 का जबर नहीं है एक सुआसी ममाली को उन्ह दो प्रशने के कि आखिरी यह क्यों हुआ वह सारा दूर इस पर लगा रहा है कि यह रिपोर्ट जो है यही बेकार है तो अगर यह इत्तफाग से फरस किजे कि यह रिपोर्ट आती किसा किसी कि साब कर्प्शन कम हो गई तो इस वह तक आप यकिन करें कि सारे वज़रा वो पाने में नाकाम हो चुकी है नाकाम क्या मुकदं दिखे है कि आप बहाना क्या है कि कि पंडरा मा हमा कम है कोई काह where is फंडर्रा मा कम है कोई काहई रहा व Здесь पर अरे बाई बात यह है ज़ी अ systir работать पहले सथी तो ठीक है यानी इसको बढ़ने में नहीं रोक सकी तो अची अची आप इसको छोटी सी बात देख लिए आप कि अभी सिर्फ चन्द दिनों पहले आटे का बहुरान था आप मैं अची तरह दुना होगा पूरे शहर में अच्छा वो मुझे नहीं पता कि अमरान खान साहब की सलायत क्या है समझभूच की या सलायत क्या मौशी उसमें है उनकी दस्तरस कितनी है कि बिलकुल अंधा काना लंगडा भी कैलकुलेट करके बता सकता है कि आपको तमाम एदारों ने खास तरह पर जो फूड सिक्रिटी का एदारा जो बड़ा है अधारा है उसने आपको वान किया था एक साल पहले लास्ट येर फैवरिरी से अपरिल तरह कि आप इस साल हमारी जो गंदुम की पैदावार है वो बहुत अच्छी नहीं है भी अफगानिस्तान हुआ उसके बाद अब ये हुआ कि दो तीन रोज पहले तैह हुआ कि वापस तीन लाग अच्छा अब ये लोग ये समझ रहा है कि ये बड़े मासूम लोग है बिशारों से ऐसी कोई नहीं बड़ी वेल प्लैंड हुआ पहले अर्बों रुपे बनाया क्या इमरान खान अगर इतने बेखबर हैं तो प्राइम इस्टर क्यों है कि उनके साथ बैठे हुए लोग ये सारे गवन कर रहे हैं साथ बैठे लोग अच्छा मैं आपको छोटी सी बात बताओ कि अब ये अभी आटे से निकले नहीं कि चीनी का शूर हो गया मैंने पहले भी अपने किसी जाती प्रोग्राम में कहा था कि ये सर्दी का तोफ़ा था इमरान खान का अब गर्मी का तोफ़ा जो रम्दान से पहले शूगर पहुंचाएगी सो रुपे पर अच्छा उसके बाद अभी शूगर एक्सपोर्ट हो रही कोई पाबंदी नहीं लगाई गय इसमगल भी हो रही है उसके बाद इम्पोर्ट किया जाएगा उसमें पैसे हैंगी तो पादी सबस्वाल ये उड़ता है कि फिर आखिर आखिर इनके दावे गए कहां पर नहीं दावे बिल्कुल जूट के मबनी है देखिए दो बाते हैं इसमें बहुत मुम्किन है कि ये इमरान खान की जात की हद तक तो सही हों है कि वह वह इमांदार है और चाहते हैं लेकिन देखिए एक चीज़ समझ ले आप अगर हमीशा आप ये कहते हैं कि उनके साथ जो न के हमने हागा है ये जो अंकी टीम में उसमें प्राइखिए तो बड़े लोगे आदे इनके भड़े आधर बड़े ले ले झिया हुग कुझे जब झहते हैं तो नौरतन के हाओस डिया उकभर तो जाल... बिल्कुल रनपड़ा आदमी था तेरह साल की बने में बाश्शा बन गया लेकिन जो उसके इतराफ में लोग थे वो इतने मजबूत थे जो उसको सही गाइड करते थे नतीजाए कि हकोमत की अठाट से उसने बात यह कि इमरान खान के इतराफ जो लोग आप यह से कह रहे हैं इनको कोई मिजगाइड कर देखे ना इनको खबर ही नहीं यह जो चाहते हैं अपने बोलते रहते हैं पूरी दुनिया जाके एक तो इन्हों ने एक पैटरन पूरी दुनिया से निराला मेरा खाल दो हजार साल की तारीख में कोई प्राइमिनिस्टर या प्रेसिडंट या बाश्चा नहीं पैदा हो जो जाके अपने मुलक की बुराई बाहर करता हो फखरिया कि जी पहले बड़ी करफशन थी पहले बड़े चोर थे पहले अरे भाई कौन से दुनिया के आप आदमी हैं लोग हसते हैं मजाक उड़ाते हैं कुछ लोग आप पे इतरास करते हैं क्य अगर हम इसको पड़ोसी मुलक से अगर हम इसका मवादना करें जैसे आलमी दरज़ा बंदी में तीन दरज़ा तनजली और पाकस्तान एक सो बीसवे नंबर पर पहुँच गया है अच्छा रैंकिंग में पड़ोसी मुलक जो हमारा भारत है इसका स्कोर एक तालेस और वो असी असी वे नंबर पर मौजूद है तो आप इसको किस तरा ने चालिए देगे एक चीज़ समझ ले आप तो आप क्या वज़ा समझे देगे एक बात समय ले अंडर डेवलप कंट्री जतने हैं दुनिया में उसमें कर्फशन बहुत है क्योंके पूरा मज़ाज उसी थे क्योंके होता ये था कि जब ये कॉलोनीज थी या बिटिश कॉलोनीज या फ्रेंश कॉलोनीज या पु दिवें पाकिस्तान में भी कर्फशन लेकिन हमें परब्लम हो रही है कि عम्रान खान ने पूरा अपना कंपेनीजी कर्फशन के खिलाफ चलाफ चला है अगर ये बात MIA Councillor की होती ये बात है जरदारी की होती तो शायद लोग अत्हीं बीना करते हों करते हूँ यार तो पता ये सही है बदनाम है लेकिन इमरान खान यानी जो अभी दो दिन पेहले तीन दिन पहले भी महाँ सेजोड़ लेंड में कह कि आ गए सारी बात में कि जनाब ये मुश्किल है और फला है और करफशन खतम हो रहा और ये असल चीज़ है और मैं ये सोच रहा तो ये इस से ये पता चलता है कि ना इनको इद्राक है सियासत का ना इनको समझ है मौाशियात की ना इनको ये फहम है कि इनके बीच में देखे ना मैं तो इसे चोड़ दीए पक्तून खा की बात बताओं कि पक्तून खा ये खबर इखबार की मेरी नहीं खबर है कि पक्तून खा में पांच सिटिंग वज़रा और तीस मिंबर जो है चीफ मिनिस्टर के खिलाफ बात कर रहे हैं कि जनाब चीफ मिनिस्टर जो है वो corruption को encourage कर रहा पंजाब का तो खर कहनी बेकार रहा पंजाब में तो रोस का तमाशा आपको याद है चौदी फर्वेज इलाही जैसे आदमी ने कहा उसके इंडरेक अभी फवाद चौदीरी साहब ने कहा पीट पे सबसे बड़ा खंजर मार रहे हैं वो इस तरह कि एक तरफ वो ये कह रहे हैं कि कर्रेप्शन जारी रखो दूसरी तरफ करें जी मुझे कोई नहीं हटा सकते हैं प्लस जो लोग उनके साथ हैं या चौदी बरादरान है या MQ में वो भी ये कह रहा है कि जनाब हम में बहुत खफाए हैं वजारा चोड़ देंगें लेकिन यह कर रहा हम साथ नहीं छोड़ेंगे क्योंकि ओपर से डंडा है हमारे हमें साथ नहीं चोड़ें ठीक है ब्रेक कर्या चाए तो वजिराज़म जो हमारे इमरान खान साथ वो मुल्क से कर आपोड़किं के खात्मे का एक अजिजार तो तो कर रहे हैं लेकिन सवाल यह पैसे था होता है कि के पाक्सितान को कर रहा हमें इसके लिए करना क्या होगा ब्रेक के बाद हम अतद्जिए लेंगे म जी नाजी प्रोगैम के दूसरे हिस्ते में आपको एक बार फिर खुशामदेद कहते हैं और ब्रेक पे जाने से पहले सवाल ये चोड़ा गया था कि वजीराजम इम्रान खान साथ जो है हमारे वो मुल्से करफशन के खात्मे के लिए तो पुराजम हैं लेकिन इन पंद्रा महीनों में कहां तक करफशन को वो खत्म कर पाए और वो मुस्तकिल बन्यादों पर जमी हुई है डटी हुई है या किसी हद तक वो कामियाब हुए है या नहीं वाद्मे साथ इस पर तज्या दे रहे थैं मुझी इन से मालूम करते हैं या वाद्मे साथ आखिर हैं आपका लफ तो नहायती घिर मुनासिभ है बुरी तरह नाकाम हुए है और बुरी तरह नाकाम इसलिए हुए है कि पूरा महल इन्होंने जूट पे खड़ा किया हुआ ह तो जाहर है वो दीवारें आहिस्ता इस्ता गिर रही है देखे है क्या कि एडिमिस्टेशन का सिर्फ काम तक्रीरों से नहीं चलता है जुबानी जमाखर्च से नहीं चलता है जजबाती नारों से नहीं चलता है यह प्रैक्टिस मांगता है अमल मांगता है ना जो इमरान खान کے ہاں صفر ہے عمران خان کی جو پوری ٹیم ہے اس کے ہاں صفر ہے اچھا اب رہا یہ کہ جیسا کہ خود کہتے ہیں کہ پیچھے ادارے ان کے ساتھ ہیں بے ادارے بھی ایک حد تک ساتھ ہوں گے نا جب تک آپ اچھے کام کر رہے ہیں بورے کام ہے تو نہیں ساتھ ہوں گے نا تو اب یہ ان کو بھی ڈیمیج کر رہا ہے آہستہ آہستہ اپنے ساتھ ہم تو ڈوبیں گے سنم تم کو بھی لے ڈوبیں گے تو والی कैفیت इमरान खान ने बड़ी आक्वर्ट पोजीशन की हुई या पाकिस्तान में तमाम इदारों की और सियासत की अचा जम्हुरियत का तो ऐसी इनों ने बिलकुल कश्टी डुबो दी है अचा शख्सी आजादी खतम कर दी है अचा अचा अब ये जो इनका हथकंडाने जो क करेंगे वही उसके खिलाफ हम कर देंगे उसको बंड देंगे उसको करफशन देखे करेफशन खतम आदमियों से नहीं होता है कि चार आदमिया आपने पकड़ लिये चौरी खतम होगी चौरी और चौर बिलकुल दो अलग चीज़ है, चौरी इस इस सिस्टम, चौर इस पर हो रही है पाकिस्तान में तो मुझे पकड़ लिया इसमर्गिलिंग करते हुए अरे बाबा हमें साहत तमाव लोगों ने ज़ो इसलिटी दी है जो तमाम आसानियं उनको आप कुछ कहने को तयार हो तो अब तो अभी हैं आपके खाल में वह नाकाफी रहे कर्फशन को ओरकम करने के लिए यह तो कहरा हुआ बिलकुल नाकाफी लिक बश्रते के कर्फशन अपनी जगह रहती जो पंद्रा महीने पहले तो मैं इनकी बात मान लिता कि पंद्रा महीने बहुत नहीं किया बढ़ कर्फशन बढ़ कैसे सकती यह तो समझ में ना आने वाली बात है नहीं कि साब पिछला जो था करदा दस रुपए था अब हमायते बादा करने कि इसको आठ कर देंगे अब बारा हो गया करने साब पिछला आठ था तो हम क्या कर सकते हैं ऐसा तो बिलकुल मतलब आपके खल में यह ज़ुत इस बात की के बैठे लोगो और यह कहेंगे देखो बैए इंटरनाशनल ट्रांस्परियंसी की यह रिपोर्ट है ऑव बैठ के बात करें कि कहां कहां हम से गलती हो गलती दूरुत अच्छे इसमें कोई बुरी बात थोड़ी है भाई हम सब इनसान है ना रही हम सब वरना वो यह कहती है, इमरान खान साथ को फौरन बयान देना चाहिता है, कि आएम शॉक्ट भाई, कि यह भाई हमारे बारे में यह खबर आए, आखिर कैसे हम तो बड़ी इमानदारी से खत्म करना चाहरे है, कर्यप्शन, तो फिर कर्यप्शन कैसे बढ़ रही है, बुलाओ कह सकता है, ऐसी बाते हैं, यह इसके मतलब आप अंदादा लगाएं कि हमारी लाइल्मी और कम फहमी अपनी इंतहा पे पहुंची है, जहां हम यह सुनने, यह जैसे आपने अगर मुझे कहा कि आपके घर में यह प्रॉब्लम होरी दफ्तर में, तो मैं सुनने के लिए तयार नहीं हूँ, बजाएए कि मैं कांगे, इसमता हमें डॉक्टर शाहिदसन सिद्धीकी साब आप फाप्पी सब जॉइन कर रहे हैं, टेलेफोन लाइन पर माहरे मौशियात उन्हें गुफद्गों में शामिल करते हैं, जी, असलाम अलेकुम, डॉक्टर शाहिदसन सिद्धी बात है क्योंकि 2016 में पाकिस्तान में जबर्दस करप्शन में कमी बताई थी जी 2016 में और 17-18 में जो है तर फिर वो मेंटेन रहा कोई नहीं बढ़ी और जो पार्टी कोव्मी जो करप्शन के जड़ से उखाडने के नाम पर आई थी उसके दौर में करप्शन बढ़ गया इसमें कोई शुबा नहीं है तो यह तो इन्होंने आज कहा है हम तो बड़े अक्से से देख रहे हैं कि पाकिस्तान में करप्शन बढ़ा है और उसकी वज़े वो है मैं आपको बता दूँए उसके जुम्ले दो सुनिए सियासत में बड़े पैसे और असर रसूब को रोका जाए और दूसरा उन्होंने कहा है कि दुनिया बर में स्टियासी फिनेंसिंग को कंट्रोल किया जाए तो यह बात मैं आप से आज करता हूँ खेल क्या है हुआ यह था कि जिन लोगों ने जब यह एलेक्शन में टिकट दे रहे थे तरीक इनसाफ वाले वाइदे उन्होंने कुछ भी कियों हुआ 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 अपने सियासी असर रसूख होता है अब आप ये देखिए कि मैं नाम लेदर नहीं चाहिए पका लेदर जहांगीर तरीन साथ जो है उन्होंने एनाउंस किया था कि हम गंदुम इंपोर्ड करेंगे जिया हला कि आपको पता है वो सजा याथता है उस वट तक ECC ने भी जो है जा जागा लेदर देखिए उस चाहिए जागा है तो छीज़ आपको समझ में आ जा जाएगा कि तमाम पार्टियां तमाम पॉलिशियां इक्तिदार को बर्करा लखने के लिए बनाई जा रही है चाहे उसमें करॉप्शन बढ़ा या हो उससे कोई तालुक नहीं है और करॉप्शन और टेक्स नहीं जो गुरूश को पहुँची तो ये तो हो नहीं था फिर मेरे साल से ठीक है तो डॉक्स अब दूसरे जानव ये जो हुकूमत ने ट्रांसपेरिंसी इंटरनेशन की रिपोर्ट को जानबदार करार दे कर जो मुस्तरत कर दिया है इसके सास्थ सर फिर्दौस आशिक अवान जो है वो कहती है कि इस इदारे की अपनी ट्रांसपेरिंसी सवालिया निशान है आप इस पर क्या कहेंगे देखिए बात ये थी कि सारी दुनिया उसको मनती है अख्वाम मतहिदा मनती है इस अमाम दुनिया के मुमालिक मनते हैं और जब वो पहले माजी में कभी पाकिस्तान के खलाब बोलते थे तो आप फॉरन जहें उसकोर लेकि आस्मान पर चाड़ जाते थे मैं तो एक समान पूंच पूछना चाँघा हूँ कि क्या इस हुक्वट में काभी ने मैं जिन्में माजी में गलत कारी में मुनोंविस रहे हैं क्या या हकूमत पर ऐसे लोग शामिल नहीं है जिनको इम्रान खास आपने इलेक्शन से पहले बड़ा टाकू कहा था क्या ऐसे लोग शामिल नहीं है जिन्हों ने गलत तरीके से करदे माफ कराएं क्या ये बात सही नहीं है कि FWS के चेरिविन majority है 17 जो है वो लोग हैं और आपके अपनी पार्टी के लोग जातर गलत pilgrim Cap वो जो हैं मिताल्बाद कर रहे हैं और वो आप मुताल्बाद पूरे कर रहे हैं और वो इसका शुवा नहीं है कि अगर आज ट्रांस्थरेंस कि निजरेंशनल का हम तो एक अवस्थे से कह रहे हैं इस अकुमत की पॉलेशियां जो है करप्शन बढ़ लाया है टेक्सी चोरी बढ़ लाया है कौमी दौरत ज्यादा लूटी जा रही है टेक्सों की वसूली गिरी है ये तो कभी पाकिस्तान में हुआ नहीं तो ये तो मुझे तो कोई शुखा नहीं है कि रिपोर्ट सही है बलकि बहुत से बाते हमना पता है जो होनी चाहिए देखिए बतकुसमती से परेशान को नहीं होनी चाहिए इसलिए कि पाकिस्तान में जो है वो मेरिट नहीं है अब मिसाल के तौर पर मैं एक बात कहता हूँ कि बेश्तर मास्य अशारी उससे खराब हैं जो इस हकूमत को विर्शे में मिले थे अभी आएमेंस न परसों कहा कि बेरोजगाशारी बड़ी है पाकिस्तान में जो परसों कि रिपोर्ट है अभी जो है लिए और नहीं होगए दो हजार तो हाल्मियादी फ्रिएस एजारे ये कह रहे हैं कि 2022 तक पाकिस्तान का जोड़ृच रेट उससे कम रेगा जो इनको Sebback टूर ले मिला मै मुल्क को आगे ले गए हैं तो बात यह है कि इस मुल्क में हमारा जो है मीडिया है वो भी पुलिटी भी डिसकस करता है असल शेक्स तो डिसकस नहीं होते और पार्लिमेंट के मिम्बरान भी जो है वो अपने अपना मुफाद्दे करें को इसने कहा है ट्रांसपरेंसी इंटर तो आप क्या दुनिया को मैसेज क्या दे रहे हैं यहां तो अगल नहीं बात आ जाएगी पिर उसको ले कि हम बढ़ जाएंगे आगे तो हमेशे यही होता है पाकिस्तान न डॉक्र साब अलेकुम खायस फात्मी अर्स कर रहा हूं सर क्या हाल है जनाब वालेकुम अस्तलाम अच्छा यह तमाम चीजें तो अपनी जगा है कि करप्शन में रिजाफ़ा सब कुछ इमरान खान कह रहे हैं कि हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज करप्ट अनासिर का मुकाबला है जो हर दिन एक नई अफ़वा पहलाते हैं एक तो यह उन्होंने कहा और दूसरे यह कहत हैं कि हमारा चैलेंज ही करप्ट नासिर के खिलाब मुकाबला करना तो यह दोनों को कैसे आप इसको आउजान पर रख सकते हैं तरा दूपर बड़ा क्रियर है मैं आप से अर्श कर दूँ वह बात क्रियर इसलिए है कि अभी जब इन्होंने पी आईए में एक आदमी लगा है क्योंकि वह सिफारिश पर आए हैं तो आपने जिदारों को खुद तबाह किया है नंबर एक पर यह हो गया दूसरी चीजी है कि जो मैंने अभी कहा कि एक साब को आप कहते थे कि वह पाकिस्तान का बंजाब का सबसे बड़ा डाकू है क्या वह हकोमत नहीं है क्या जिन ल कर रहे जाएगी इनकी हकूमत गाइन इसलिए है कि वह एलेक्टिबल्स जिनके माजी ताख़दार है वह आज भी हकूमत में हैं और वो इनको इसलाह नहीं करने दे रहे तो फिर इसकी इस खुसम की बात करना नंबर एक नंबर तो यह कि टेक्स वी विसुली कि इन्होंने लिए कहा था कि माजी में लोग इसलिए टेक्स नहीं देते थे कि उनको यकीन नहीं था लेकिर आपके दोर में तो एफ्सुलूट तर्स में गिर गई 18 में ज्यादा थी 19 में इसका क्या आप कहेंगे करदे जो 10 अरब डॉलर के बढ़ गए एक साल में वो कहां गया यह पैस हैं जिनको इन्होंने अपना हलीव बनाया है उन्हीं के बेसिस पर यह हकूमत चल लए है अगर वो हट जाए या वो खिलाफ हो जाए अगर आप उनके खिलाफ एक्शन ने तो यह था हकूमत गिर जाएगी तो पहले तो यह कहते हैं कि यह कहते हैं बीस पच्छिस लोग से कैबरिन पर होने नहीं चाहिए अब आपने से पूरी फॉट बना दी है इसलिए कि आपको वोट चाहिए तो यह वह खूमत अग्जार में आई है ताकतवर्ट तबकों को नवास कर और उन्हीं के बेसिस पर काइम है तो दुनिया ने फिर यही रिपोर्ट देरी थी जो आ हाई पंड़ चाहिए थी हम तो बहुत पहले हैं कि एकिशना नहीं और और रहा है और गुर्बत बड़ और यह बेरुज़गारी और यह प्रुज़गारी भी और यह इदारों में जो है वह पोड़े जा रहे हैं आप स्टेट बैंक मैं आपको जुम्ला कहना चाहता हूँ पाकिस्तान की माशी खुद्मुक्तारी की अलामत होगा आज आपका गवर्नर और आपका डिप्टी गवर्नर भी आप बाहर से लेए खुदा का गजब से दरें हमारी हकूमत में हमारी स्टेट में में इतने काभी लोग बैठे हैं आपने सब को छोड़के एक आद्मी को डिप्टी गवर्नर की बाहर से ले आए वो भी आई एमफ का और इससे पहले जो मीटिंग हुई थी मैं रिकॉर्ड पर आपको बता रहा हूं आई एक के साथ जो मु ख़दा के लिए ये चीज़े कभी पाकिस्तान में हुई नहीं हैं तो ये जो इन्टिलेक्टिल करफशन फाइनेशल करफशन प्रूज पर है और उसकी वज़े सी ये तुरत अहल पैदा हुई है अजए एक आखरी सवाल ये कि अब आप ये कह रहे हैं कि सारे इनके एर्द गर्द तमाम वो लोग हैं जो इस करफशन का सबब बन रहें तमाम ना कहें बहुत से बिश्तर लोग है अचा दूसरी तरफ इमरान खान बबाग दहल कह रहे हैं कि उनकी जिन्दगी का मिशन सिर्फ करफशन का खातमा है तो ये इस तज़ाद में आप कौम को किदर जाते देख रहे हैं यानि कहां पर सेटिस्फैक्शन की कोई डिगरी नजर आती है या मुस्तकिल हम तनजल ही के तरफ जाएंगे क्योंकि ये बड़ा पहली बार ऐसा हो रहा है कि एक हुकूमत जो करफशन के खिलाफी दावा करती हुई पावर में आई है जैसा कि आप कर रहे है कि जिन सहाब ने ये ऐलान किया ये शीजे के फैसले से पहले हम गेहूं इंपोर्ट करेंगे और वो सहाब जब ये ऐलान कर रहे थे वो सजायाबता है तो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हाद बाने खड़े थे आपके लिए तेकाल के देख लिए वो किस के पैस्टी में उन्हो करने खड़े थे और क्या ये सहाब जो है इनके खिलाफ डॉकुमेंटरी प्रूफ नहीं है कि इन्होंने मार्ण जो है शुगर की जो है वो जखीरा अंदोजी करके वजीर सनथ के हिसाब से वो जो समली आई देके जिनी बोर्ट करें उसको दो महीने के लिए देफर करा दि करेंगे बाद में नैफरे का जे हम दस्वर्दार हो रहे हैं वो तो रिकॉर्ड पर मौचुज है ने सारा तो आपने जब उन लोगों को शामिल कर लिया और वो ही फाइनसिंग जो लोग कहते हैं जी फाइनसिंग कर रहे हैं उन्हीं का आप जहाज भी शाय इस्तवाल कर ल मीडिया अपनी कहानी सुना रहा है तो फिर तो अल्ला ताले ही हमारे उपर सब्सक्री उपर रहम करें अज़ा ने कार साथ सवाल ये कि हुकूमत अपनी हरकतों से बादनियारी अवाम बेरुज़गारी और खुदकुशियों की रेशियो बढ़ता चला जा रहा है सब्सक्राइब के पास जाने के लिए तैयारी हो रही होगी बोरान में आचुके होंगे अभी सोड़े दिन पहले मैंने अगंटा पहले मेरी बात हो रही थी वाइस बसर अमेर का मैंने उन से यह कहा कि आप सीपक के खिलाव जो अमरी का पीशे पढ़ गया है कि पाकिस्तान बैट ट्रेप में हो जाएगा तो पिछले 25 सालों में 6 दफ़े पाकिस्तान में माशी बोरान आया 6 दफ़े में आई एमफ के पास गए तो बैट ट्रेप में हमेशे ही रहे हैं लेकिन यह था कि हमारी लोकेशन और अल्ला के फजल रगम से पाकिस्तान में जो कुछ है उसके अगर वो कल को कहते हैं कि आप मश्री के वस्ता के बहरान मुलविस हों तो आपको होना पड़ेगा क्यूंकि आप 9 अरफ डॉलर तो दो मुलकों से रही है अगर उनके हकामात आगे तो बास सत्म हो जाएगी तो यह तो खौम को भी सोचना है ना अगर नहीं सोचते तो फिर यह ने आपको लिख के देता हूँ ठीक है जी बहुत शुक्रियां डॉक्टर शाहिदासन सिंदे मौशियात आप हमसे गुफ्तू कर रहे थे हैं यहां पर वक्त हुआ एक और ब्रेक का नाजीन अब हमारे साथ ही रही है जी नाजीन प्रोगैम के तीसरे और आखी हिस्से में आपको एक बार फिर खुशामेदेत कहेंगे फादिस साथ ब्रेक से पहले डॉक्टर शाहिदासन सिंदीकी साथ से हमारी गुफ्तूग हो रही थी और उन्होंने कहा कि भई पंद्रह महीने क्या वहाल किया कई नाकाफी धे और उन्होंनों कामी नी किया करफ्शन के वह उप उन्होंनों तो सेरे से ना ठीका ना थोड़ा ना कामी नी तो तरय कामी है इस युथ झान्टेके ये तो तॉजितूर्स international की report है इसके अलावा भी consumer confidence survey होता है ये भी international अदारा है ये हर मुलक में जाके अपने तोर पे सर्वे करता है पाकिस्तान में जो उन्होंने हालिया सर्वे किया है तो मुक्तलिफ सवाल किया कुछ लों से कहा कि जनाब ये बताइए कि खरीदार जो है आपकी खरीदारी का इतम पर है उसके बाद उन्होंने कहा कि ये बताईए कि आप जो है अगले छे माह में हालात कहा देख रहे हैं तो पांच में से चार ने कहा कि और बगड़ते देख रहे हैं इसी तरह लोगोंने कहा कि आप ये बताईए कि हालात कब तक बहतर होंगे तो दस में से एक ने कहा कि उमीद है नौ ने कहा कि कभी नहीं बेतर हो अची यह वो है जो मुक्तलिफ किसम के दास्ताइड लोग सर्वे करते रहते हो यह सारे सर्वे वो हैं जो बाहर के यहां के भी नहीं है अच्छे इसी तरह जॉब्स लोग उन्होंने पूछा कि जॉब्स सिकुरिटी के हवाले से अब क्या समझते है के महभूज है 10 में से 8 ने कहा कि ने बिल्कुल महफूज हए है निगेटिव अज़े यह को शॉब्स लोग उन्होंने संवाल कि आप क्या समझते है कि नौकरियां जा रही हैं लोग की आपके वाकिलोगों ब तो 10 में से چار نے کہا کہ ہم نے تو زیادہ تر جاتے ہی سنا ہے ملتے نہیں تو اسی طرح موجودہ صورتحال میں سے پوچھا گیا کہ آپ کتنے مطمئن ہیں تو نوے فیصد لوگوں نے کہا کہ بالکل مطمئن نہیں اچھا تو اب یہ بتائیے کہ جب یہ حالات ہیں اچھا اب یہ ظاہر حکومت یہ کہے گی یہ بھی سروے سا فراڈ سروے ہے کیونکہ عمران خان کو خفت ہے میرا خیال ہے کہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ اس بات پہ ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں بس وہ سچ ہے اچھا یہ بدترین ڈکٹیٹر کی علامت ہے کیونکہ جمہوریت کا پہلا اصول یہ ہے کہ آپ بھلے اس کو مانے نہ لیکن سنتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ بھائی میں نے شاید آپ کو پتا پہلے بھی پروگرام میں کہا کہ جمہوریت کی سب سے بڑی شان جو ہے پہچان جو ہے نقاد پہ ہے سامنے تو یہ تو سننے کیلئے تیار نہیں ابھی دیکھیں نا آیا بیان چل پڑے دوڑ کے اچھا یہ جو اگر ہم بات کریں جو مختلف جماعتوں کے لوگوں کے جو کومنٹس ہیں تو جیسا نون لیگ کی ہم بات کریں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل جو ریپورٹ ہے نا وہ حکومت کے موپے جیسے کہ ایک تماشا وہ تصور کر رہا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ اتنا سخت چملہ دیکھیں بات یہ کہ اپوزیشن کو تو ظاہر ہے موقع مل گیا بات یہ کہ امران خان صاحب نے ان دو پارٹیوں کو دیوار سے لگانے کے لیے جتنے جائز اور ناجائز حربے تھے استعمال کے لیے جو سیاست میں نہیں ہوتا ہے آمریت میں ہوتا ہے انہوں نے آمریت یعنی پرویز مشرب اور دیاؤلحق کے زمانے سے بھی زیادہ آمر بن کے انہوں نے لوگوں کو پرسنل یعنی تمام ریکارڈ موجود ہے کہ اس کو سزا دے دے اس کو بند کر دو اس کو جیل میں بھیج دو یہ کرتے رہتے ہیں تو وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید اس طرح کام چلتا رہے گا اس طرح کام نہیں چلتا ہے اب حال یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں بلی تھیلے سے باہر آ گئی ہے اب ملک میں مہگائی آسمان پہ ہے بے روزگاری آسمان پہ ہے دوسری طرف اب یہ جو اب یہ آٹے کا واقعہ ہوا ہے وہ آپ کا خیال عمران خان سمجھ رہے ہیں کہ یہ بیوقوفوں کی قوم سب کو سب پتا ہے کہ کیسے جہانگیر ترین نے پہلے بھیجوایا پھر اس کے اس میں پیسے کمائے پھر مگوا ہے ابھی آپ یہ دیکھئے کہ چینی کا میں نے آپ سے پہلے کہا کہ چینی کا بھی یہ شورس ہونے والا ہے کیونکہ چینی ایکسپورٹ ہو رہی ہے اس کا دچانک وابیلا ہوگا رمضان سے پہلے کی جو وہ مال ختم ہوگیا پھر امپورٹ ہوگی تو یہ امپورٹ ایکسپورٹ میں ان کے ساتھ بیٹے ہوئے جو صاحب ہیں یا جو صاحبان ہیں وہ جو پیسے کمائیں گے چھپنے کی بات تھوڑی جب پھر آپ کو بتائیں کہ یہ آپ دیکھیں کہ میڈیسن پہ لوگ شور مچا مچا کے تھک گئے ہیں کہ عدویات جو بالکل ڈے ٹو ڈے کی عدویاتی نہیں پینڈرال ہے بچوں کے صرف ہے خانسی کی صرف اس پہ پچیس سے پینتیس پرسنٹ اضافہ کر دیا گیا ہے بھائی کس کھاتے میں بھائی اچھا تو وہ لوگ پریشان ہیں ہسپیٹل کے لوگ پریشان ہیں علاج کے لوگ پریشان ہیں نوکری کے لوگ پریشان ہیں اچھا آپ ہر جگہ جا کے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں سب چور تھے ہمارے ملک میں سب چور تو انویسمنٹ بھی کوئی نہیں آ رہی تو اب یہ اچھا جو پیسے آپ کے پاس آپ نے باہر سے لون لے کے اسی پہ آپ انٹرسٹ پے کر کے لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ مال آیا ہوا تو بھائی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ کی بترین حکومت ہے پی ٹی آئی اس ملک کی عوام کے شاید کرتوت ہے یا برائیاں کہتے ہیں نا آمال کے نتیجے میں اللہ تعالی نے لا کے ہم پہ مسلط کیا جو بری طرح ناکام ہے اچھا آمال کیا آپ نے بات کی تو ہمزہ شہباز کہہ رہے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی حکومت کے لیے مقافات عمل ہے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں دیکھیں میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ اس وقت بالکل اپوزیشن کا ساتھ دے نہیں ساتھ نہیں دے رہے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ عمران خان کو صرف خاموشی سے یہ چاہیے تھا کہ کام کرتے رہتے کسی کو نہ چھڑتے دو سال میں جب مضبوط حکومت ہو جاتی کرپشن آجتا آجتا کنٹرول میں آجتا پھر آپ باتیں آپ نے اتنے بڑے بڑے دعوے کی اتنے بڑے بڑے دعوے کی اور ہر دعوے کی خود تردید کی تو بھئی لوگ گدھے تھوڑی ہیں احمق تھوڑی ہیں بے وقوف تھوڑی ہیں سب سمجھتے ہیں کہ آپ اب ہر آدمی میں آپ سے بتاتا ہوں کبھی آپ نکلے پھل والے سبزی والے گوش والے عام لوگ بھی مزاق اڑا رہے ہوتے ہیں ارے بھئی عمران خان نے کہا تو بس ایسی کہا ہوگا کوئی سر پیڑ نہیں ہے اس کا تو ابھی بھی وقت ہے ابھی وقت ساڑے تین سال باقی ہے سر جوڑ کے بیٹھیں سارے لوگ اور یہ کہیں کہ بھئی دیکھو ہمارے سر پہ آن پڑی ہے یہ Transparency International ہے یہ Consumer Confidence Survey یہ سب ہمارے خلاف جا رہا آؤ بیٹھو اور اس کے مسئلے کا کوئی حل نکال لیں جب تک آپ یہ نہیں کریں گے یہی پرابلم ہوتی رہے گی اچھا تو یعنی یہ جو کرپشن پہ ہم آج مایوس بیٹھے ہیں یا مایوس ہی ہے یا جو کچھ بھی ہے تو آپ کے خیال میں مطلب قیادت کو اس وقت ضرورت ہے کہ وہ بیٹھ آئے سب کو اور پھر یہ بات چیت کرے شفاہ جوتیوں میں دال بٹنے کی بات ہے میں نے آپ سے کیا کہا کہ پرویز الہی صاحب پہلے ہی شاکی ہیں اپنے چودری فواز صاحب نے پہلے ہی کہہ دیا کہ وہاں اچھا چیف منسٹر پنجاب کے بارے میں بچہ بچہ بوڑھا جاہل پڑھا لکھا مزدور افسر سمجھ گئے ہیں سب لوگ خلاف اس کے وہ کہتے ہیں نہیں صاحب اس سے اچھا کوئی آدمی نہیں تو جب یہ حالت ہو جائے گی آپ کے تو آپ سمجھیں اس حد دھرمی سے حکومت تھوڑی چلتی کب تک چلے گی جب تک چلے گی چلے گی تو مکمل زبال کی طرف آپ جاتے چلے جانا ہے بہت شکریہ خالد فاطمی صاحب آپ کا ناظر اللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی جب تک آپ سب نہ رکھیے گا بہت سا خیال ربینہ الوی کو دیجئے گا اجازت اللہ نکبان